सब्सक्राइब करें दंगल टीवी यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबाएं हमारे लेटिस्ट वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए प्यार की लगा चुपी, प्यार की लगा चुपी, ओ अजिए प्यार को हमने अपनी किसमत मान लिया है, तुसे भुलाने की कोशिश क्यों करेंगे हम? सार तक हमसे अलग नहीं है, हमारे यह किसा है और इसी लिए हम अपने, उसके और अपने प्यार के साथ भोका अर्किज नहीं करेंगे जब तुम अपना पहला प्यार भुला नहीं सकती, तो मैं अपना पहला प्यार की तुम बुलागा तो सुन लो तुम भी मेरी बार, जब पर बात हमारी थी, तो ही करेंगे पर यह बात आ गई है मेरी मॉम डैट की इज़त तो और उनके जब पर में कोई दाग लगने नहीं दो उनदा, तो इस शादी से मैं अपीछे नहीं हच सकता, इम सुर्षी अलो हलो क्या सिष्षी समझता क्या वो लटकापने आपको, उसके हिम्मत कैस होई तुम परहपला करने की, अब क्या हम उनके डर के साही बे जीते रहेंगे, आप चुप क्यों है, बताते के उन्हें की हुआ क्या था हाँ बेता, बताओ तो तुम बुंडा तुम से टकड़ाया कहाँ हमनी, वहम अपनी प्रॉपटी के काम से बाहर जा रहे थे, साथी पापा ने स्रिष्टी की सगाई के लिए मिठाईयों का और सजापट का ओर्डर देने के लिए के लिए का था हमने सोचा दोनों काम करके जल्दी घर वापस आजाएंगे जो हम गेट से बाहर निकले तो वह मिल गया और हमसे पूछने लगा कि कहा जा रहे हो हमने बोला कि हम इस रिष्टी की सगाई की तेयारी के लिए जा रहे हैं तो अचानक बढ़क गया और हमसे बूलने लगा इस रिष्टी की सगाई तो सिर्फ हमसे ही होगी और हमसे जवरदस्ती करने लगा लगा लाकि हम पापा से उनके रिष्टे की बात करें और जो हमने मना किया तो चानक भील गया और अपना चाकू निकाला बस अपने आपको बचा रहे थे तो यह हो गई अब वो लड़का चाकू की नोक परिष्टा कराएगा हम सबको अपने पैरों पे जुकाएगा यह पसंद है स्रिष्टी की हमें तो बच्पन से स्रिष्टी की दोस्ती उस लड़के से पसंद नहीं है एक नंबर का आवारा था वो और अब अब तो बुर्णा कर्द पर एक बात हमें दिमाग में ना घुसरा है वो खुदे ही तुमको धंकाया खुदे ही मारा पीटा फिर सबके सामने साथ कहले आया है वो दादी हम जखमी हो गए थे ना तो वो खुदी माफी मंगने लगा बोलने लगा कि हम ये बात किसी को ना बताएं और लोने लगा पा साथ आगे ना बढ़ जाए इसलिए अपने अच्छा ही दिखाने के लिए हमार साथ आ गया अच्छा तो पहले मारा पीटा फिर खुदे ही माफी मांगा और फिर अच्छा हो गया उसका दिमाग खराब ठका उसके अंदर की बाते हो ही जाने अब बगले मज जहां को सारंग काई कि हमको पता है तुम जूट बोल रहे हो ना बहुत कहानी सुना लिए अब सच बताओ जी देखिए हम सिर्फ इतना चाहते हैं कि आप जल्द से जल्द कारवाई शुरू करें उस जान देवा हमला किया है आप कोई भी धारा लगाईए पर उस लड़के को गिरफतार कर के अंदर कीजिए जी शुक्रिया एक बार जेल जाएगा तौकरल ठिकाने आ जाएगी इस लड़के की हमने नहीं सोचा था कि बात यहां तक महुत जाएगी अब तो डर लग रहा है जब साथ जामने आएगा तब क्या होगा तुम कहा किये बहुआ पुलिस में कम्प्लें नहीं लिखाई है उस लड़के की उसने जो आज किया है ना उसे उसकी सदा मिलना जरूरी है मा चलो ये अच्छा हुआ सार्थक पाप सही इलाज कर दिया पापाजी ने अब स्रिष्टी के हाथों में मेहंदी सजीगी और उसके आशिक के हाथों में ठतकड़ी जिंता मत करो गता हम जानते हैं तुम कुछ नहीं किया है थैंक यो पापा हम पर भरोसा करने के लिए पर सारण भई ऐसा करेंगे यह अबने कभी नहीं सोचा था साप को कितना भी दूद पिलाओ उसका जहर कम नहीं होता वो पलटकर डस्ता ही है अरे हम तो पब से कह रहे हैं यह पूरा खांदान है न वो भरेभी है भरेभी हम कुछ कहते थे तो हमारी बात तुई जैसी चुपती थी अब आई अकल अरे सार्थक हम तो कहते हैं जैसा उभाई पलता है ना उन लड़की वी चौरा है पर तुम्हें चपल ठेक कर मारेगी तुम देख लेना हुआ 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 है हुआ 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 ही हम इसार्थक है तुम हो यहां के गुंड़ ने तो कुंड़ा हुआ है अरे सब्सक्राइबेए अरे के अरे में जो है यहां सब्सक्राइब बोला तो जबान खित कर इंस और अपर यळटका देंगे थोड़ी हमें, सर, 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 सर हमाई बेटे को बोलने का एक मोगात हो दीजिए उस उक्ती उसकी बाद तों पूरी सुन दीजिए सर ये, जाल इसको उंदर, चल कुछ नहीं है, मैं कुछ नहीं किया उंको छोड़ दीजिए आप लो हमारे काम में बादा मतली और नहीं मजबूरन आप लगों को भी ठाना ले जाने पड़ेगा सिसका को उननननननननननन kова कि शक्ते औलेतス! हम बेक असूर है शिष्टी हमने कुछ नहीं किया चानते है सार्था हमें इतना भरोजा है अपने प्यार पर इतुम ठीक नहीं किये बबवाज सबको अपने बात कहने का हक है सार्थक से तुम यह हक छीन लिए अपने पत्पा गलत फैदा उठाये हो तुमारे करेजे में थंड़क पड़ गई तुमारे ऐसी सांती मिली होगी जो जिन्दगी में पहले कभी नहीं मिली तुम्हाई वज़े से हमाई भाई जेल जो चला गया दीदी चौक दीदी पीदी हम नहीं है तुमाई जबरन हमसे रिष्टा जोडने की कुनों कोशिश ना करो और वैसे भी तुम्हारे बाप ने ये साबित कर ही दिया है कि तुम लोग किसी रिष्टे के लायक हो ही नहीं मास सारंग चाहे लायक है या नालायक लेकिन हमारा बेटा है उस पर उढली उठाने का आवाज उथाने का हख सिर्फ हमारा है हम किसी को भी उसकी जिन्दकी के साथ खेल ले का हख नहीं दे सकते तो हम कभ कह रहे हैं कि तुम गुनेगार को छोड़ दो पर सजा सुनानी से पहले असली गुनेगार तो ढूंड लो, सच और जुट पर जाच तो कर लो माँ हमें हमारे बेटे पर पूरा भरोसा है और हम उन छोटे लोगों की छोटी हरकतों को अच्छे से पैचानते जितने घटिया वो लोग है उत्री ही घटिया उनकी सोच भी है घटिया पनपर तो तोहार बाप उत्रा है हमारे भाई ने उसी बेटे की जान बचाई उस दिखा कि हाँ हमारे भाई पर हाथ उठाया उसे जेल विजवा दिया बाप भया पेटा नंबरी, तो बाब ससुरा दस नंबरी. अरे गलतियां करने में ना, वहार परिवार ने रिकार्ड ही तोड़ दिया है. बववा, गलतियां इतनी भी मत करो, कि जब एहसास हो, तो पश्टावे का हर दर्वाजा बंध हो. यह आप कह रही है? हम नहीं कह रहे हैं भुवा, यह हमारा अनुभव कह रहा है. हम फिर एही कहेंगे, कि डोनों पहलूओं का चाच किये बिना निन्ने सुनाना तुमारे लिए ठीक नहींगा. आ हम आपकी फिक्र समझते हैं, और उन्लों की नस्टस से बाकिफ है. जब तक उन्हें उनकी आउकात नहीं दिखाई हैं, उन्हें कुछ समझ नहीं आएगा. समझ तो हम बहुत पहले से गए थे, तो हर बाक और तो हर भाई को. और यह आउकात पर आकर उन्हों ने थाबित कर दिया कि हम जो कर रहें न वो ही सही है. तो देवी माँ अभी एक काम करो, अपना असली रंग दिखा दो, ताकि हमाई भाई के आँखों से तुमारे नाम की पट्टी हट जाए और हमाई जीवन सुख शान्ती से बीते, समझ गई? एक बात गार बांध लियो बववा, वक्त का जब डंडा पड़ता है ना, तो समझने का मौका नहीं मिलता, वो सब का हिसाब रखता है, और सूच समीच जवाब देता है. बहुत अच्छा किया, आपने सार्थक को जेल बिजवा कर बिल्कुल टीक काम किया है पापा, इतना बड़ा पाप जो किया है उसने, उसको सजा तो मिलनी ही चाहिए, हाज तो हमें आपकी बेटी होने पड़ना गर्व हो रहा है, हम तो कहते हैं जेल क्यों, पाप, पाप, पाप ही चड़वा देते ना उसे, आपके आपकी बेटी से प्यार करने का इकना बड़ा जर्म जो किया है उसने, अक्वास मत करो शिष्टी, तुमारे इनफालतु बातों के लिए हमारे पास कोई वक्त नहीं है, हाँ, एक बात ठीक गई तुमने, तुमारे भाई सारंग पर उस लड़के ने हाथ ठाके जो पाप किया है, उसकी सजा हम उसे जरूर दिलवाए के, ठीक है, मान लेते हैं कि उसने सारंग भाया पर हाथ उठाया था, आपने कौन सी कमी छोड़ दिये पापा, उसके पापा पर गलत इल्जाम लगाया आपने, उसके पापा को यू पर आज उसे सीधा जेल भिजवा दिया हमने, जो कुछ हुआ है उसका सुबूत है हमारे पास, हर चीज साबित कर सकते हैं, पर आज तक एक सबूत भी आप देने ही पाए, पर आज भी बिना सोचे समझे, बिना किसी की बात सुने, हमने सीधा उसे पुलिस के हवाले कर दिय इतना कुछ हो जाने के बाद भी तुम चाहती हो कि हम उस लड़कीं को बोलने का मुका देते हैं, उसकी बहन ने हमारे घर पर पत्थर भेका, और उस लड़के ने तुम बारे भाई पर जानने वा हमला किया, तुम क्या चाहती हो हम किसी की जान जाने के इंतजार करेंगे? कैसी बेटी हो तो और कैसी बेन हो जो अपने परिवार की गुनेगारों की वकालत कर रही हो इसको कुछ कहने का मतलब नहीं पापाजी ये प्यार में इतनी अंधी हो गई है कि इसे अपने भाई का दर दिखाई नहीं देता प्यार करते हैं कितना नहीं यह में किसी को भी थाबित करने की जरूरत नहीं है हम आपका दर्ड मैसूस कर सकते हैं पर उतना ही भरूसा हमें अपने प्यार पर भी है हम जानते हैं जिस हाथ पर आपको चोट लगी है सालों से राखी बानते आ रहे हैं हूं और इसलिए आपको स्राखी की कसब अब कुमारी कसम खा कर कही है कि आपकर हमला सार तक ने किया था पुले एनव, आपकी इस बात पर हमारी जिन्दगी टिकी है हमारी कसम खाए और बताए हमें हम पर भरोसा ही नहीं है श्रिष्टी तो कसम खाए क्या फाएदा हमें तो ऐसी भेहन से बात ही नहीं करनी जो अपने भाई पर शक करें अपने खाएदा पापा, सारंग भाया के जवाब से आपको पदा चल गया होगा कि कौन सच पूल रहे है और कौन छूट ज़रूरी नहीं है सिष्टी की सारंग की बात का तुम जो मतलब निकालो हम उसे ही सच माने अर आदमी का अपना एक नजरिया होता है तुम अपनी सोच हम पर नहीं थोप सकती है तुम अपनी बेटी पर नजर रखना है इस घर में आवाज है कितनी भी उठे हैं वैसले अभी भी हमारे ही चलेंगे पाती बद्टो नहीं थो जाए थो ज़िए तो साफ साफ चाहते है हमारे बेटे पर आपने उल्टे सीधे बहुत सारे इल्जाम लगा दिये जबके हमारा साथ तक तो निर्दो से कुछ किया ही रही है अगर कुछ नहीं किया तो काहे हमारा और अपना वखत बरबाद कर रहे हो कर लो इंतिजार अदालत के फैसले का होने दो वही से समानत लेकिन सर उसमें तो बहुत समय लगेगा उस सब तो तुम्हारे बेटे को पहले ही सोचना चाहिए था एक सरीफ आदमी के साथ जबरदस्ती उसे धंकी दी और जान लेबा हमला किया अब तो यह तो गया दो तीन साल के लिए अंदर हम आपके हाथ छोड़ते हैं सर अवारे बेटे को छोड़ दीजिए एक मात नसार हाय हमारा वो है चुक, बहुत सम्मान हो तुमारे लिहाज करतें तुम्हारे उमर का इसका यह मतल नहीं कि सर पर बैट जाओ तो जो भागो यह से वरना यहीं तिया पंचर कर देंग तुम्हारा अड़ी सर, हमायर मेटे को छोड़ दीजिए कुछ देंग किया है वो रेपांडे, पहा निकाले विशको जर पहा निकलो भायर चलो शरो चलो कुछ नहीं तो प्राओ तो जो प्राओ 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 अज़िए अज़िए का बैया जी टाहिए हमें सार्थक से मिलना है उवा है जाय ये मिली जी सार्थक सार्थक स्रिष्टी जाट था मैं माफ कर दो वमारी वज़े से तुम्हें ए सब कुछ थैना पड़ रहा है कि यह सम उमारी गलती है यह सुम्हरीश में कोई गलती नहीं है गलती हमारी है गलती हमारी है शरष्टी के हमारा स्टेटस बहुत छुटा है गलती हमारी है कि हम गरीब हैं मजबूर हर कोई हमें आकर दफा कर चला जा रहा है और हम यहां खड़े है कुछ ही नहीं तरुपर बस नमाशा देख रहे हैं पर तुम देखना बहुत जल्द उस उचाई को छोएंगे कि हमारा यह स्टेटस यह गरीब ही यह मजबूरी इन सब को मिटा के रख दें हैं यह हमारी जिंदकी से उसके पात किसी की हमत नहीं होगी हम पर उंगली उठा लेकि हम तुमारी कसम खा कर कैंदे जार तक तुम ऐसी बाते मत किया करो जब तुम यह सब कहते हो ना हमें बहुत गबराट हो जाती है हमें बहुत डर लगता है अरे तुम्हें क्यों डर लगता है हम कोई फरजी बात नहीं कर रहे है नहीं तुमारी जोटी कसम खा रहे कॉलेज में जो तो हमारी नौकरी पक्की, उसके बाद स्रिष्टिक कोई हमें छोटेपन का हिसास नहीं करा पाएगा। सार्थक, हम जानते हैं, हमें पूरा विश्वास से तुम पर, तभी तुम हैं एना यहां, जुड़ाने के लिए, एको ना, दादी बात भी कर रही हैं। उक्का है ना, अमकोड़ा नरम दिल्के, इसली मिल्ले दी, वर्नावस लड़केका बच्णाना मुम्की नहीं? हाँ, आपलों गंदर राजाव। माता जी, आप कहें टेंस नहीं आ रही हैं। वोकिल की कौन जरूत नाही है। अरे उसको पर इतना चारह लगा हैं, इतना चारह लगा हैं कि अब बहर महीं आ सकता। अच्छा। और का किये? सोच रहे हैं कि सल तक लूट मारी का एक दो केस डालते हैं। चोरी, डकैती, अटाइम्टू मर्दा। सीधा साथ आठ साल के लिए अंदर। बच्पन में अक्रोट खाये होते, तो इस दिमाग की बत्ती जरा जल्दी जल जाती। इस दुन्नों वकील को तुम्हारी वीर गाथा सुनाने के लिए नहीं लाएं। तुम कुछ भी कर लो, सीनियर वकील सहाथ साथ तक को छुडा कर ले जाएगी।